हेलो दोस्तों, और कैसे हैं आप सभी? तो आज हम लोग क्या करने वाले हैं कि आखिर क्यों छापे जाते हैं नोट पर गांधी जी, तो इस बारे में हम लोग जानकारी लेंगे। और दोस्तों मैं ये बताना चाहता हूँ कि ये knowledge of point of view से तो है ही, exam of point of view से है, ठीक है। कभी ना कभी क्वेश्चंस बन के आ भी सकते हैं। तो दोस्तों आपको शुरू से अंत तक देखना और शॉर्ट वीडियोज़ हैं, और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए जो चैनल पे नए हैं। और हमारे चैनल पे प्लेलिस्ट डाला हुआ है S S C, J S S C और रेलवे के एग्ज़ाम की तैयारी की जाती है, तो आप मेरे चैनल पे विजिट कर सकते हैं। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं कि आखिर क्यों छापे जाते हैं नोट पर गांधी जी। चलिए हिस्ट्री की बात कर लेते हैं हम लोग। तो देखिए नोट पर गांधी जी का फोटो क्यों होती है, ठीक है। तो देखिए स्टोरी जान लेते हैं कि वर्ष उन्नीस सौ उनहत्तर में महात्मा गांधी का जन्म शताब्दी के मौके पर पहली बार सौ रुपये मूल्य के बैंक नोट पर राष्ट्रपिता की तस्वीर छापी गई थी, ठीक है। फिर 1947 में आज़ादी मिलने के बाद यह महसूस किया गया कि ब्रिटिश राजा की तस्वीर को महात्मा गांधी की तस्वीर से बदलना, बदला जाना चाहिए। इस मुद्दे पर सर्वसम्मति बनाने के लिए सरकार को काफ़ी समय लगा। इस बीच, इस बीच की तस्वीर को गांधी की तस्वीर से बदलने के बजाय सारनाथ के सिंह स्तंभ से बदला, बदल दिया गया, ठीक है दोस्तों। अब आगे जान लेते हैं। तो फिर क्या होता है कि 1969 में भारतीय रिजर्व बैंक ने महात्मा गांधी के चित्र वाला पहला सौ रुपये का नोट जारी किया, जिसमें गांधी जी को सेवाग्राम आश्रम के आगे बैठा हुआ दिखाया गया था। यह पहला मौका था जब गांधी जी की तस्वीर भारतीय नोट पर छापी गई। इसके बाद 1987 में राष्ट्रपिता की तस्वीर बैंक नोटों पर नियमित तौर पर छापी जाने लगी। उसी साल अक्टूबर में पाँच सौ रुपये के नई श्रृंखला में मुस्कुराते हुए गांधी जी की फ़ोटो छापी गई थी, ठीक है दोस्तों। इसके बाद महात्मा गांधी की तस्वीर का इस्तेमाल नियमित रूप से विभिन्न मूल्य के नोटों पर किया जाने लगा, ठीक है। आगे देख लेते हैं। तो अब बात कर लेते हैं कि वायसराय हाउस में खींची गई तस्वीर थी, ठीक है। वो जो आप देखते हो नोट पे, वो वायसराय हाउस में खींची गई एक तस्वीर थी 1946 में। देखिए जान लेते हैं कि वर्तमान में हम नोट पर गांधी जी की जो फोटो देखते हैं वो वायसराय हाउस, अब राष्ट्रपति भवन है, में 1946 में खींची गई थी। राष्ट्रपिता म्यांमार, तभी बर्मा था, और भारत में ब्रिटिश सेक्रेटरी के रूप में कार्यरत फ्रेडरिक पैथिक लॉरेंस से मुलाकात के लिए पहुँचे थे, ठीक है। किससे मुलाकात के लिए पहुँचे थे उस समय? तो फ्रेडरिक पैथिक लॉरेंस से, ठीक है। वहीं ली गई गांधी जी की तस्वीर को, मैं भी तस्वीर दिखाऊंगा आपको, वहीं ली गई गांधी जी की तस्वीर को पोर्ट्रेट के रूप में भारतीय नोटों पर अंकित किया गया। हालांकि यह तस्वीर है ना, हालांकि यह तस्वीर किस फोटोग्राफर ने खींची है इसके बारे में जानकारी उपलब्ध नहीं है दोस्तों कि किन्होंने फ़ोटो खींची थी उस समय, तो वो अधूरा है। तो देखिए ये जो फ़ोटो मैं आप, आपसे डिस्कशन कर रहा था, यही फ़ोटो थी जो वायसराय हाउस में खींची गई थी 1946 में गांधी जी की, ठीक है दोस्तों। चलिए आगे देख लेते हैं। अब देखिए बात करते हैं कि 1980 मतलब 1980 में पूरी तरह नए नोट जारी हुए, ठीक है। कैसे जान लेते हैं, गांधी जी की तस्वीर से पहले कई डिज़ाइन और तस्वीरों को बैंक नोट में इस्तेमाल किया गया था, ठीक है। फिर 1949 में सरकार अशोक स्तंभ के साथ एक रुपए का नोट, है ना, एक रुपए का नोट लेकर आई थी। इसके बाद 1953 में नए नोटों पर हिंदी को प्रमुखता से प्रदर्शित किया गया, ठीक है। अब क्या होता है कि 1954 में, उन्नीस सौ चौवन में एक हज़ार पाँच सौ और दस हज़ार रुपये मूल्य के नोटों का दोबारा चालू किया गया, ठीक है दोस्तों। 1980 में पूरी तरह से नए नोटों को जारी किया गया। आरबीआई ने 1996 में अतिरिक्त फीचर्स और महात्मा गांधी की नई श्रृंखला के तहत नोटों को जारी किया, ठीक है दोस्तों। तो आप बहुत अच्छे तरीके से समझ गए होंगे और जो मेरे चैनल पर नए हैं वो सब्सक्राइब ज़रूर करें, क्योंकि मेरे द्वारा हर एक ऑल कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स के लिए तैयारी की जाती है। तो आप मेरे चैनल के वीडियो प्लेलिस्ट में जाकर आप मेरी वीडियोस को देख सकते हैं। तब तक के लिए धन्यवाद।